तो पहले तो धन्यवाद फ्रेंड्स इस वीडियो पे क्लिक करके आप इस वीडियो को देख रहे हैं। पहली बात, हम यहाँ पे अकाउंट रिकवरी के ऊपर सबसे ज़्यादा मैक्सिमम वीडियो अपलोड करते हैं। आपको भी पता है, आपने यहाँ पे रिसेंट हमारी कई सारे वीडियो देखे होंगे या दो तीन साल से आप वीडियो देखते आ रहे होंगे। आज की इस वीडियो में जानेंगे एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जो काफ़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम है। Facebook लॉगिन कर नहीं पा रहे। जैसे कि यहाँ पे Facebook लॉगिन करने जाते हैं हम, तो मैंने आईडी का पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया। मैं यहाँ पे लॉगिन पर क्लिक करता हूँ। तो लॉगिन पर क्लिक करते ही मैं यहाँ पे थोड़ी देर वेट करता हूँ। तो वेट करते आप देख सकते हैं यहाँ पे आ रहा है two factor authentication, या आपको कोई और यहाँ पे शो हो रहा होगा वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। अब जो भी शो हो रहा है फ्रेंड्स सभी को बाईपास कर सकते हैं। जी हाँ, ये प्रॉब्लम आपको शो हो रहा है तो इसे कंफर्म आप ठीक कर सकते हो एंड डायरेक्टली अपने Facebook को लॉगिन कर सकते हो। उसके लिए क्या करना है वही आज के इस वीडियो में जानेंगे। My name is Mahesh and welcome to MH Creator, मतलब account recovery specialist YouTube channel पे स्वागत है आप सभी का। अब जो मैं इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, जितने डीप में देने वाला हूँ, वो आपको कोई भी नहीं देने वाला है। एंड साथ में फ्रेंड्स आपके कमेंट के ऊपर जो फोकस होता है, जो काम होता है फ्रेंड्स, वो हम डीपली करते। छोटे छोटे प्रॉब्लम के ऊपर कोई वीडियो नहीं बनाता है, फिर भी फ्रेंड्स व्यू आए या ना आए फिर भी हम उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। इसका मतलब ये कि जो भी आपको प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, एक एक प्रॉब्लम एक भी मन में ना रखे, सभी कमेंट बॉक्स में उतार दो। एंड और एक बात, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो बस वीडियो को देखो मत, वीडियो को लाइक भी करो फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में 300 लाइक का टारगेट रख देता हूँ। इस टारगेट को कंप्लीट होते ही और एक प्रैक्टिकल वीडियो, एक नहीं बल्कि कई सारे प्रैक्टिकल वीडियो स्टार्ट कर दूंगा आपके लिए। तो पॉइंट की बात कर लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे अगर ये वाला शो हो रहा है go to your authenticator app, तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो Google Authenticator app है जो आपको प्ले स्टोर पे मिलता है, तो वहाँ पे कोड आता है। एंड मतलब अगर आपने वहाँ पे कोड एक्सपोर्ट किया है तो वो आप कोड यहाँ पे डालेंगे तो सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करके आप बाईपास कर पाएंगे। बट यहाँ पे भी प्रॉब्लम आ रही है, कोड नहीं मिल रहा है या जो आपका आईडी आपने एक्सपोर्ट किया था वो वहाँ पे नहीं है, तो इस स्थिति में फ्रेंड्स ईमेल आईडी को स्विच करके चेक कर सकते हो। फिर भी फ्रेंड्स आप उस ईमेल आईडी को गंवा दिए, मतलब वो भी आपके पास नहीं है, तो ऐसी स्थिति में भी फ्रेंड्स आप रिकवर कर सकते हैं। कोड आपके पास नहीं है तो ऐसी स्थिति में भी रिकवर कर सकते हैं। चलिए जानते हैं वो कैसे रिकवर करें। तो उसके लिए यहाँ पे क्या करना है फ्रेंड्स, ट्राई अनदर वे का ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक करिए, यहाँ पे चेक करिए अदर कई सारे ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहे हैं, लॉगिन मेथड यहाँ पे शो हो रहे या नहीं। जैसे कि यहाँ पे मुझे एक ही ऑप्शन शो हो रहा है ऑथेंटिकेटर ऐप, तो यहाँ पे अदर कोई जो जो भी ऑप्शन शो हो रहा है वो मुझे ज़रा कमेंट बॉक्स में बताए, वहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली बता दूंगा। ओके, अगर फ्रेंड्स एक ही ऑप्शन शो हो रहा है तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताए वो कौन सा शो हो रहा है। अब जो भी ऑप्शन शो हो रहा है उसके ऊपर टिक करके आपको क्या करना है, सिंपली कंटिन्यू पे क्लिक करना है एंड उसका जो login code है, मतलब login code आ जाएगा फ़ोन के ऊपर या व्हाट्सएप के ऊपर, जो भी ऑप्शन आता है उसके कोड को यहाँ पे बस डालना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर मेरे फ्रेंड की तरह यही कंडीशन आपके यहाँ पे टू फैक्टर में लगी है तो आपको कंपलसरी एक ऑप्शन ही नीचे मिल जाता है जो है ट्राई अनदर वे, इस पर क्लिक करना है एंड फ्रेंड्स यहाँ पे ही एक ऑप्शन आपको दिखा देगा। हंड्रेड परसेंट ये ऑप्शन आपको शो होता है फ्रेंड्स एंड सभी को शो होने वाला है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। कोई भी एक्सेस आपके पास नहीं है तो भी आपको क्या करना है, अकाउंट रिकवरी इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है submit a photo from your ID, ये वाला। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, इस वाले ऑप्शन पे मतलब यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो आपका क्रोम ब्राउज़र है फ्रेंड्स यहाँ पे डायरेक्टली ओपन हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स ये वाला एरर आपके सामने शो होने वाला है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, लॉगिन इनटू Facebook यहाँ पे क्लिक करना है। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सही स्टेप ध्यान से देखिए, login into another account इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं उसका यूज़र नेम पासवर्ड जो भी ईमेल एड्रेस पासवर्ड है यहाँ पे आपको डालना है एंड लॉगिन पर क्लिक करना है। अब लॉगिन करते फ्रेंड्स फिर से यहाँ पे ये वाला इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, हैविंग ट्रबल इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको I don't have my phone इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद बस यहाँ पे हमें थोड़ी देर वेट करना है फ्रेंड्स। वेट करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बस ईमेल एड्रेस आपको डालना है, आपके पास जो भी ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं। अब फ्रेंड्स दो बार ईमेल मैंने यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे सेंड कोड पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना है। वेट करने के बाद उस वाले ईमेल एड्रेस पे एक वेरिफिकेशन कोड आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे ईमेल एड्रेस ओपन करता हूँ, चेक करता हूँ वेरिफिकेशन कोड आया है नहीं। आप देख सकते हो ऊपर से ही यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड मेरे सामने आ गया है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ दहा तिरपन्न चौरासी, दहा तिरपन चौरासी। वेरिफिकेशन कोड मैंने यहाँ पे डाल दिया। नहीं आ रहा है तो रिसेंट कंफर्मेशन कोड इसके ऊपर क्लिक करिए। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब आगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। सबसे ज़्यादा किस डॉक्यूमेंट से जो आइडेंटिटी है वो कंफर्म होती है वो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे जो पासपोर्ट है इससे सबसे ज़्यादा चांसेस है। जैसे कि यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस इसका भी यूज़ कर सकते हो, national ID card very important, marriage certificate होगा तो इसका भी यूज़ कर सकते हो। एंड इतने सारे डॉक्यूमेंट है फ्रेंड्स, तो इन इनमें से जो वोटर आईडी इसका यूज़ कर सकते हो, वीज़ा का यूज़ कर सकते हो, नेशनल एज कार्ड जो अगर आपकी एज कम है तो इस वाले डॉक्यूमेंट का यूज़ कर सकते हो, टैक्स आइडेंटिफिकेशन कार्ड इसका भी यूज़ करेंगे तो भी चलेगा। ओके, अगर एग्जांपल इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके डायरेक्टली जो भी नॉन गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है वो अपलोड कर सकते हो, तो वहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं आपको दिखाने के लिए टैक्स आइडेंटिफिकेशन कार्ड इस पर क्लिक करके इसे अपलोड करके दिखाने वाला हूँ। जैसे कि यहाँ पे मैंने इसको सिलेक्ट कर दिया, सिलेक्ट कर दिया, आपको क्या करना है यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पे जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे हैं वो अगर एक बार रिजेक्ट होता है तो वो बार बार रिजेक्ट होने वाला है फ्रेंड्स। ओके, डॉक्यूमेंट अपलोड करते समय 10 बार ज़रूर सोचना है एंड उसके बाद ही फ्रेंड्स ये सब आपको स्टेप फॉलो करनी है। अगर आपका Facebook अकाउंट आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो फ्रेंड्स स्क्रीन के ऊपर नंबर है, पेड कॉन्टैक्ट नंबर है, इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ब्राउज फोटो पे क्लिक करके मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करता हूँ। अपलोड करने के बाद डॉक्यूमेंट क्लियर अपलोड हुआ है या नहीं ये ज़रूर चेक करना। उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट पर क्लिक करना है। वेट करते ही जो आपका डॉक्यूमेंट है वो कम्प्लीटली चेक किया जाएगा। तो यहाँ पे भी हमें थोड़ी देर वेट करना है। अब आगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिंपली सेव ब्राउज़र इसके ऊपर मतलब यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, ये वाला आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तो यहाँ पे यस के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स ये वाला इंटरफेस मतलब ये वाला मैसेज आ जाएगा जहाँ पे लिखा है योर अकाउंट इज़ अनलॉक्ड। अब आपको क्या करना है, सिंपली गो टू सेटिंग इसके ऊपर क्लिक करना है। जी हाँ, तो क्लिक करते ही आईडी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और एक बात मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे और भी कई सारे स्टेप है, जैसे कि इंस्टाग्राम अगर आपका कनेक्ट है तो भी फ्रेंड्स यहाँ पे बड़ी आसान से टू फैक्टर को आप बाईपास कर सकते हो। इंस्टाग्राम लिंक है, टू फैक्टर को हटाना चाहते हो तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक करना, 300 लाइक के टारगेट को कंप्लीट करना है। इमरजेंसी कोई फेसबुक अकाउंट रिकवर करना है जहाँ पे टू फैक्टर लगा है तो पेड कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर इंपॉर्टेंट है तो भी फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ अमाउंट है वो पे करके रिकवर कर सकते हैं। नहीं तो फ्रेंड्स यहाँ पे न्यू वीडियो का वेट करें, 300 लाइक टारगेट कंप्लीट होते ही मैं वीडियो बना दूंगा, बट उसके लिए अभी काफ़ी वेट करना होगा आपको। अब जाते थे अकाउंट रिकवरी के कोई फ्री ऑफ कॉस्ट वीडियो देखने, स्क्रीन के ऊपर फ्री प्लेलिस्ट है, ज़रूर चेक करना। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you, thanks for watching this video.